हाय स्टूडेंट, आज की क्लास में हम कंस्ट्रेंट रिलेशन पढ़ेंगे। Newton's law of motion का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ये, क्योंकि पूरा का पूरा क्वेश्चन सॉल्विंग जो है वो सारा का सारा डिपेंडेंट होता है कंस्ट्रेंट रिलेशन पे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कंस्ट्रेंट रिलेशन। उससे पहले मैं चैट एक्टिव कर लेता हूं सो that आपको कोई डाउट हो तो you can ask in live doubt. Hello Aakriti, तो you can ask your doubts in live chat. तो कंस्ट्रेंट रिलेशन में सबसे पहले जो हम आज करने जा रहे हैं, आज के लेक्चर में स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट करने जा रहे हैं। तो in today's lecture we are starting string constraint. तो यहां देखें, स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट में बेसिकली अगर दो बॉडी कनेक्टेड है स्ट्रिंग से, तो स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट कंस्ट्रेंट में कहता है कि वो बॉडी के जो motion है आपस में डिपेंडेंट होते हैं। ये जो motion में डिपेंडेंसी है, यानी उनके वेलोसिटीज में, उनके acceleration में, उसी चीज को हम आज के क्लास में सीखेंगे कि ये जो velocity और acceleration की डिपेंडेंसी है इसको हम किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, रिलेशन निकाल सकते हैं। तो चलिए उसी को हम सीखते हैं। तो सबसे पहला पार्ट आप देखेंगे, यहाँ पे हमने डायग्राम बना रखा है, पुली और बांस है और स्ट्रिंग है। ये पुली भी आइडल है, ये आइडल पुली है, यानी मासलेस एंड स्मूथ पुली है, ये ध्यान रखिएगा। एंड जो स्ट्रिंग है ये भी आइडल है, string is also idle. String idle का मतलब क्या है, मासलेस है। अब अगर आप यहां पर देखें तो सिस्टम में दो ब्लॉक है, एक M2 है और एक M1 है। M2 की V2 velocity से ऊपर जा रहा है, M1 V1 velocity से नीचे आ रहा है। तो अब अगर हम इस V1 V2 में रिलेशन चाहते हैं तो एक थंब रूल है कि जो स्ट्रिंग है उसका लेंथ इंक्रीज नहीं करेगा, क्योंकि स्ट्रिंग आइडल है, इसका मतलब है मासलेस एंड इनएक्सटेंसिबल माना गया है, यानी लेंथ ऑफ स्ट्रिंग कांस्टेंट रहेगा। यानी जो प्रिंसिपल बेस्ड है कंस्ट्रेंट रिलेशन का, वो लेंथ ऑफ स्ट्रिंग कांस्टेंट रहेगा, इस पर बेस्ड है। तो आप देखोगे यहां पे मैंने लिख रखा है फर्स्ट मेथड। फर्स्ट मेथड मतलब बेसिक से अगर हम देखें तो ये अगर आप देखोगे इस पॉइंट से ये वाई डिस्टेंस नीचे आया, और मान लो कि ये यहां से ये यहां से एक्स डिस्टेंस ऊपर गया। लेट से अभी जो स्ट्रिंग का लेंथ है यहां से L1 और यहां से जो स्ट्रिंग का लेंथ है ये है L2, और जो ये पुली के ऊपर है ये हमेशा उसके ऊपर ये वाला पार्ट तो रहेगा ही रहेगा। यानी अगर हम इस पुली के ऊपर वाले पार्ट को L3 मान लेते हैं तो आप इनिशियल लेंथ कितना हो गया, L1 plus L2 plus L3, this is initial length of string. अब अगर हम फाइनल जब किसी टी टाइम पे देखें तो टी टाइम पे यहां आ चुका है ये दोनों ब्लॉक, यानी इधर वाला जो लेंथ है वो क्या हो गया, L1 plus Y हो गया।
इधर वाला जो लेंथ है उसमें x अमाउंट डिक्रीज हो गया, यानी यहां पे आप क्या लिखोगे, plus L one minus x, और L three as it is रह जाएगा, यानी both side L one L two L three L one L two L three cancel हो जाएगा, राइट। इसको, इसको आप एल टू माइनस एक्स लिखिएगा, इधर वाला लेंथ एल टू है तो यहां एल टू माइनस एक्स लिखेंगे, तो यहां पे आपको दिखेगा x इक्वल टू वाई आ गया, यानी दोनों के डिस्प्लेसमेंट का रिलेशनशिप आ गया। अब इसको डिफरेंशिएट कर दोगे तो dx by D T equal to dy by D T हो जाएगा। यानी अगर हम मैग्नीट्यूड का बात करें, अगर हम मैग्नीट्यूड का बात करें तो v2 equal to v one आ गया, v2 equal to v one आ गया। इसी को वापस से डिफरेंशिएट कर देंगे तो a2 equal to a one आ जाएगा। यानी यहां से हमने कंक्लूड किया कि अगर एक पुली है और वो फिक्स है और दो ब्लॉक हैं तो एक ब्लॉक जिस भी velocity से नीचे आएगा दूसरा ब्लॉक उसी velocity से ऊपर जाना चाहिए, तभी लेंथ ऑफ स्ट्रिंग कांस्टेंट रहेगा। तो आई होप इसमें कोई दिक्कत नहीं है। This is the basic method. अब दूसरा मेथड इसमें मैं यूज करता हूं जिसमें इसी कॉन्सेप्ट को यूज करता हूं कि लेंथ जो है, लेंथ ऑफ स्ट्रिंग जो है वो कांस्टेंट रहेगा। Length of string is constant, इसी को हम यूज करेंगे। लेकिन यूज करते वक्त हम क्या करेंगे, इसको मैं बोलता हूं पॉइंट असाइनमेंट, पॉइंट velocity या पॉइंट acceleration असाइनमेंट मेथड। इसमें हम क्या करते हैं, ये जो पुली है ये रुका हुआ है, इसके साथ जो रस्सी अटैच है, इसके साथ जो रस्सी अटैच है उसको आप अलग कर लो। ये रस्सी, ये रस्सी, दो रस्सी हो गए, अलग कर लिया ये वन और टू को, वन को और टू को अलग कर लिया। अब अगर आप ध्यान दो यहां पर ये दोनों अटैच है, ये रुका हुआ है तो ये पॉइंट भी रुका हुआ है, ऊपर नीचे मूव नहीं कर रहा है। तो आप चाहो तो इसकी velocity जीरो लिख लो या नहीं तो आप यहां पर वॉल बना लो, क्योंकि velocity जीरो है, रुका हुआ है, फिक्स्ड की तरह आप ट्रीट कर सकते हो। तो ये फिक्स हो गया। अब आप यहां पर जो ब्लॉक है और यहां पर जो ब्लॉक है इसकी velocity को देखो। यहां का ब्लॉक का velocity नीचे की तरफ v1 है, तो आप यहां पर क्या करोगे, नीचे की तरफ v1 दिखा दोगे। सिमिलरली इधर वाले ब्लॉक का velocity ऊपर की तरफ v2 है। अब अगर आप इस लेंथ में देखोगे, इस लेंथ में देखोगे तो ये क्या कर रहा है, ये, ये बेसिकली इधर वाला जो velocity है ये लेंथ को इंक्रीज करा रहा है, ये लेंथ को इंक्रीज करा रहा है। आप क्या करो, यहां पे हाथ रख लो, ये दूर जा रहा है, दूर जा रहा है मतलब लेंथ इंक्रीज कराने की कोशिश कर रहा है। यहां पर हाथ रख लो तो ये क्या कर रहा है, ये लेंथ को डिक्रीज कराने की कोशिश कर रहा है, ये लेंथ को डिक्रीज कराने की कोशिश कर रहा है। यानी total increment equal to total decrement होगा। जितना इंक्रीमेंट हो रहा है उतना डिक्रीमेंट होना पड़ेगा, तभी रस्सी का लेंथ सेम रहेगा। ध्यान देना बच्चों, ध्यान से सुनना कि जो लेंथ इंक्रीज हो रहा है उतना ही लेंथ डिक्रीज होगा, तभी रस्सी का लेंथ कांस्टेंट होगा। यानी total increment equal to total decrement. तो ये रूल हो गया, ये मेथड टू हो गया।
मैं प्रिफरेबली इस मेथड से फॉलो करता हूं क्योंकि इसमें हमारा टाइम बचता है, ठीक है। तो इस आप, मैं कोशिश करूंगा कि आप भी इसी मेथड को यूज करें। इसके लिए मैं दो तीन न्यूमेरिकल करके विजुअलाइज कराता हूं सो दैट आप कंफर्टेबल हो सकें। राइट राइट आयुष्मान। तो यहां पे अगर आप देखें तो ये एक अनसेट एग्जाम होने वाला है। आप सीओई कोड से रजिस्टर कर सकते हैं। You will get scholarship, also you will get opportunity to learn physics from many good faculties. आइए, तो इसी को जो मेथड टू मैंने लिखा उसको मैंने यहां पर अच्छे से डायग्राम बना दिया ताकि आप इसका नोट्स बना सकें। तो जो मैंने पिछले पेज पे इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट किया वहीं से ये हो गया। This is, this is increment part and this is decrement part, right. तो total increment equal to total decrement होगा। अब अगर आप देखें यहां पे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें अप्लाई करते हैं ये जो हमने टोटल इंक्रीमेंट टोटल डिक्रीमेंट सीखा, इसको अप्लाई करके देखते हैं। तो देखो ये रस्सी हो गया, ये रस्सी हो गया और ये रस्सी हो गया। यहां पर तीन रस्सी हैं, ध्यान देना बेटा, यहां तीन रस्सी हैं और ये जो है इस ब्लॉक के साथ अटैच है। यानी अगर आप इसको देखो ध्यान से तो इस पॉइंट की velocity वही होगी जो इस रस्सी की होगी, क्योंकि आपने पढ़ रखा है अगर रस्सी टॉट है, टाइट है, तो रस्सी के अलोंग हर पॉइंट की velocity बराबर होगी, राइट। नहीं तो रस्सी क्या होगा, स्लैक कर जाएगा या टूट जाएगा। तो रस्सी अगर टाइट है तो रस्सी के अलोंग हर पॉइंट की velocity इक्वल होगी। तो यहां से अगर आप देखें तो ये velocity नीचे की तरफ v1 है, तो इस पॉइंट की भी velocity v1 है, यानी इस पुली के सेंटर का velocity v1 हो गया, यानी पुली पूरा का पूरा v1 से नीचे आ रहा है। अब अगर पुली v1 से नीचे आ रहा है तो इस पॉइंट और इस पॉइंट की बात करें तो ये भी v1 से नीचे आ रहा है। यानी अगर हम वन, टू और थ्री ये तीन रस्सी का डायग्राम बनाएं पॉइंट असाइनमेंट से, तो ये तो फिक्स हो गया, ये तो फिक्स हो गया। अब देखो ये भी फिक्स है, ये भी फिक्स है, तो ये भी फिक्स की तरह ही बिहेव करेगा, तो यहां भी फिक्स कर दो, यहां भी फिक्स कर दो। अब आ जाओ इस पॉइंट पे, इस ये वाला पॉइंट का velocity कितना है बेटा, तो v1। ये वाला पॉइंट का भी क्या होगा, v1, क्योंकि पुल्ली अगर सेंटर v से आ रहा है तो पूरा का पूरा पुल्ली v से आना पड़ेगा, नहीं तो पुल्ली डिफॉर्म हो जाएगा, और पुल्ली डिफॉर्म होना नहीं है, इसका मतलब पुल्ली के साथ जितने भी पॉइंट टच में है सबका velocity पुल्ली के सेंटर के velocity के बराबर होगा, यानी ये भी क्या हो गया, v1 हो गया। इसी तरह से अगर हम यहां देखें बी पॉइंट इसके साथ अटैच है, तो ये रस्सी, ये रस्सी ऊपर की तरफ जा रहा है v2 से। अब आ जाओ मेरे मेथड पे, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट वाले पे। तो आप यहां पर ध्यान दो, यहां आप हाथ रखोगे ये दूर जा रहा है यानी इंक्रीज कर रहा है, यहां हाथ रख दो तो ये भी दूर जा रहा है यानी इंक्रीज कर रहा है, यानी ये दोनों, ये दोनों पार्ट जो है इंक्रीज कराया, ये दोनों इंक्रीमेंट कराया। अगर आप यहां हाथ रखते हो तो इसके नजदीक जा रहा है, छोटा हो रहा है, इसका मतलब ये क्या हो रहा है, डिक्रीमेंट करा रहा है, राइट। तो यानी total increment equal to total decrement आप करोगे, total increment equal to total decrement.
तो टोटल इंक्रीमेंट कितना हो गया बेटा, V one plus V one equal to decrement क्या हो गया वी टू, यानी two V one equal to V two. तो इस तरह से आप आसानी से इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिए। अब आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे नहीं सर वर्चुअल मेथड से भी तो हो जाता है, लेकिन वर्चुअल मेथड बहुत जगह फेल हो जाता है, जब ये पुली फ्री हो जाए चलने के लिए फेल हो जाएगा। तो आज की क्लास में ही मैं आगे आपको बताऊंगा कि टी डॉट वी या टी डॉट ए लगाओगे तो वहां पे गलत आएगा, वो मैं बताऊंगा आपको, राइट। तो सभी ने सही जवाब दिया है। सर एडवांस लेवल का थॉट प्रोसेस कैसे बिल्ड करेंगे, इसी तरह से आप जब कॉन्सेप्ट सीखने जाएंगे और एप्लीकेशन करेंगे तो अपने आप एडवांस लेवल का थॉट डेवलप हो जाएगा। देखिए तीसरा क्वेश्चन, यहां पे तीसरा क्वेश्चन अगर आप देखें तो ये दिया हुआ है। अब मान लो, अब मान लो कि <clears throat> हमने माना बी ऊपर वी टू से जा रहा है और ये वी वन से आ रहा है, तो ये, ये जो मैंने यहां पर बताया आपको इसी का मैंने यहां डायग्राम बना दिया है, सो that आपको पता चल जाए कि इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट जो है वो किस तरह से एसोसिएटेड है, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। अब देखिए ये वाला क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में अगर आप ध्यान दो ये पुली ऊपर जा रहा है, ये वी थ्री से ऊपर, ये वी टू से नीचे। अगर हम इसका डायग्राम बनाएं वन और टू का, तो ये, ये पुली वी वन से जा रहा है, पुली वी वन से जा रहा है, यानी इसका ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट भी वी वन से ऊपर जा रहा है, तो ये वाला पॉइंट वी वन से ऊपर गया, ये वी टू से नीचे आ रहा है और ये वी थ्री से ऊपर जा रहा है। अब हम इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट कैसे देखेंगे, आप यहां हाथ रखो, ये, ये क्या कर रहा है, डिक्रीज करा रहा है, यानी this is decrement, length decrease कराने के रिस्पॉन्सिबल है। अगर आप यहां हाथ रखे तो ये दूर जा रहा है, यानी ये क्या कर रहा है, इंक्रीज करा रहा है लेंथ को। सिमिलरली आप यहां हाथ रख दो तो ये क्या हो रहा है, इंक्रीमेंट। यहां हाथ रख दो तो ये भी क्या हो रहा है, इंक्रीमेंट, यानी ये, ये और ये इंक्रीमेंट करा रहा है, ये डिक्रीमेंट करा रहा है। तो चूंकि रस्सी का लेंथ सेम होना है तो टोटल इंक्रीमेंट बराबर टोटल डिक्रीमेंट। तो यहां क्या करोगे, V one plus V one plus V two equal to V three, यानी two V one equal to two V one plus V two equal to V three. तो देखो कितना आसानी से हो गया, ये बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, आपके दिमाग में ही फटाफट फटाफट कैलकुलेट होता जाएगा। तो आई होप कि आपको ये वाला पार्ट क्लियर हो गया होगा। सर राइट वाला वी वन इंक्रीमेंट कैसे हुआ? राइट वाला वी वन इंक्रीमेंट इस तरह से हुआ बेटा, यहां ध्यान दो, यहां पे ध्यान दो, आप यहां पर हाथ रख दो, कवर हो गया। अब देखो, अब ये वी वन से दूर जा रहा है तो लेंथ क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है, तो यानी ये वाला रिस्पॉन्सिबल क्या हो गया, इंक्रीमेंट के लिए हो गया। तो I hope now it is clear to you कि कैसे इंक्रीमेंट हुआ। सर लेफ्ट वाली स्ट्रिंग वॉल से अटैच है, उसकी velocity तो जीरो होगी ना, लेफ्ट वाली स्ट्रिंग कहां अटैच है वॉल से, इसमें कोई अटैच नहीं, ठीक है। चलिए अब इसी को और अप्लाई करके देखते हैं ताकि कंफर्ट जोन बन पाए, यहीं के यहीं हम इतना अच्छा सीख लें कि उसके बाद हमें प्रॉब्लम करने में दिक्कत ना हो। चलिए आगे चलते हैं। देखिए यहां पे ये पहला एग्जाम्पल हमने लिया, ये देखिए यहां पे ये टू मीटर पर सेकंड दिया हुआ है, ये वन मीटर पर सेकंड दिया हुआ है। फटाफट चैट में आंसर लिखो। अब अगर आप देखो इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट से, तो इस पॉइंट की velocity टू, इस पॉइंट की velocity टू, इस पॉइंट की नीचे velocity वन, लेट से वी ए ऊपर मान लेते हैं, लेट से वी ए ऊपर मान लेते हैं।
किधर भी मान लो, गलत मानोगे तो नेगेटिव आ जाएगा, जैसे ही नेगेटिव आएगा तो आप समझ लेना कि whatever you have assumed that is wrong, उसके उल्टे साइड जा रहा है। तो यहां पे आप देखो, यहां पे हाथ रखोगे तो ये इंक्रीमेंट, यहां हाथ रखे ये इंक्रीमेंट, यहां पर हाथ रखे ये इंक्रीमेंट, यानी ये तीनों इंक्रीमेंट कर रहा है। और यहां पर अगर हम हाथ रख ले तो ये डिक्रीमेंट हो गया, total increment equal to total decrement. तो two plus two plus one equal to V A, तो V A equal to five metre per second. तो देखो कितना आसानी से हो गया, बिना पेन उठाए आंख से देख के लॉजिक से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इस तरह से आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हैं पॉइंट असाइनमेंट मेथड से, यानी total increment equal to total decrement method से। चलिए फटाफट नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अब देखिए यहां पे मैंने तीन चार पुल्ली लगा दिया ताकि दिमागी तौर पे भी कष्ट हो जाए। अब देखो यहां पर अगर ये पांच से ऊपर जा रहा है, ये पुली पूरी पी टू है, देखो velocity of pulley P one and velocity of C निकालना है। तो यहां देखो ये पी वन है, इसकी velocity हमें निकालनी है और हमें इसकी velocity निकालनी है, ये दो अननोन है। सबसे पहले हम पी टू की बात करते हैं। पी टू पांच से ऊपर जा रहा है, इसका मतलब ये भी ऊपर गया और ये भी ऊपर गया, इसको रस्सी वन रस्सी टू मानते हैं, ठीक है बेटा। अब P1 जो है, ये P1 जो है, ये P1 जो है, ये मान लो ऊपर जा रहा है, लेट से मान लिए velocity ऑफ P1 ऊपर की तरफ, यानी P1 पुली ऊपर जा रहा है। तो अब अगर वन और टू का हम डायग्राम बनाएं, वन और टू का अगर हम डायग्राम बनाएं रस्सी वन और टू का, तो ये पॉइंट ऊपर गया पांच से, ये भी पॉइंट ऊपर गया पांच से, ये पॉइंट नीचे आया पांच से, एंड ये वीपी से ऊपर गया। अब आपको दिख रहा होगा अरे सर ये तो पीछे वाले जैसे ही हो गया, ये अगर हम यहां हाथ रखे तो इंक्रीमेंट कर रहा है, यहां हाथ रखे तब भी इंक्रीमेंट कर रहा है, यहां हाथ रखे तो ये इंक्रीमेंट, यहां हाथ रखे तो ये डिक्रीमेंट नजदीक आ रहा है, यानी ये ये पार्ट, ये पार्ट और ये पार्ट, ये तीनों इंक्रीमेंट करा रहा है and this one is responsible for decrement, right. तो total increment equal to total decrement, तो five plus five plus five equal to VP one, VP one, तो वीपी वन की वैल्यू आ गई पंद्रह मीटर पर सेकेंड। तो देखो कितनी आसानी से आपने वीपी वन निकाल लिया पंद्रह मीटर पर सेकेंड, और डायरेक्शन इसका किधर है, ऊपर की तरफ है। मान लो आपने गलत लिया रहता, मान लो आपने गलत लिया रहता तो सारा का सारा इंक्रीमेंट हो जाता, तो total increment equal to zero करना पड़ता, क्योंकि इंक्रीमेंट होगा नहीं। अब इंक्रीमेंट होगा नहीं तो total increment equal to zero करोगे तभी आएगा, तो वीपी वन माइनस आ जाएगा, तो वहीं से पता चल जाएगा कि आपने जो वीपी वन नीचे लिया वो एक्चुअल में ऊपर की तरफ होगा। तो इस तरह से आप आसानी से कर सकते हो। कई सारे लोग वीसी का भी आंसर दे चुके हैं, चलो फटाफट देख लेते हैं। अब वीपी वन निकल गया तो ये इधर पंद्रह से गया, ये इधर पंद्रह से गया, ये भी इधर पंद्रह से गया, ये नीचे आ रहा है वन से, ये नीचे आ रहा है वन से, तो वीसी को ऊपर ले लेते हैं। अब देखो यहां हाथ रखोगे पंद्रह इंक्रीमेंट, यहां हाथ रखे पंद्रह इंक्रीमेंट करा रहा है, यहां पे हाथ रखे तो वीसी डिक्रीमेंट करा रहा है, यहां हाथ रखे तो वन इंक्रीमेंट करा रहा है। यानी आप क्या लिखोगे, पंद्रह प्लस पंद्रह प्लस वन, ये इंक्रीमेंट कराया, total increment equal to VC.
यानी VC equal to 31 metre per second. तो इस तरह से देखो कितनी आसानी से आप आसानी से लगा लिए। अगर आप यहां पर ये वाला लगा रहे होते T dot V equal to zero, तो ये नहीं आता यहां पर, क्योंकि यहां पर वर्चुअल वर्क डन जीरो नहीं हो रहा है, क्योंकि पुली फ्री है मूव करने के लिए। इसलिए कई लोगों का गलत आया होगा और उनको दिख रहा होगा कि हाँ सर इसमें गलत आ रहा है T dot V equal to zero से। ये मेथड काफी ईजी है, राइट। ये पावर मेथड से ये वाला गलत आएगा, पावर मेथड से ये नहीं निकाल पाओगे तुम। चलिए नेक्स्ट और करते हैं ताकि विजुअलाइजेशन और अच्छा हो जाए। देखिए यहां पे, यहां पे ये वन मीटर पर सेकंड दिया हुआ है, वीपी वन वीपी टू, तुम लोग भी फटाफट चैट में आंसर लिखो। अब देखो यहां पर ये वन है तो ये वाला क्या हो जाएगा वन, ये वाला क्या हो जाएगा वन, राइट। ये टू है, आप वीपी वन को ऊपर ले लोगे, वीपी वन को ऊपर, देखो फटाफट निकल गया बच्चों। ये, ये इंक्रीमेंट है, ये भी इंक्रीमेंट है, ये भी इंक्रीमेंट है, दिस इज ओनली डिक्रीमेंट। यानी आप क्या करोगे VP one equal to one plus one, ये दोनों जो ऐड हो गया प्लस टू, तो यानी कितना हो गया फोर मीटर पर सेकेंड। तो ये हो गया VP one four metre per second ऊपर की तरफ। वीपी वन फटाफट निकल गया, वीपी वन सही निकला है। चलो वीपी टू पे आ जाएं, वीपी टू पे, वीपी टू यहां है। अब देखो ये वाला, ये वाला निकल गया हमें, तो ये ऊपर की तरफ जा रहा है, ये भी ऊपर की तरफ जा रहा है। कितने से जा रहा है, तो फोर से जा रहा है, फोर फोर। वीपी टू को ऊपर मान लेते हैं। अब देखो यहां पर इंक्रीमेंट कौन कराया, ये इंक्रीमेंट है, ये इंक्रीमेंट है और ये इंक्रीमेंट है, तो ये तीनों इंक्रीमेंट है और ये डिक्रीमेंट है। देखो आप यहां हाथ रखोगे तो ये नजदीक जा रहा है हाथ के, इसका मतलब डिक्रीमेंट है। Total increment equal to total decrement, तो four plus four plus one equal to VP two, यानी वीपी टू इक्वल टू हो गया नाइन मीटर पर सेकेंड ऊपर की तरफ। तो ये भी आ गया नाइन मीटर पर सेकेंड ऊपर की तरफ। अब सिमिलरली ए का निकालना है, ये वाला एंड फिक्स है तो इसकी velocity हो गई जीरो, ये वाला एंड वीपी टू से ऊपर जा रहा है नाइन से, ये वीपी टू से ऊपर जा रहा है नाइन से, ये दोनों इंक्रीमेंट करा रहा है, यानी इसका motion डिक्रीमेंट कराना चाहिए, यानी वीए ऊपर की तरफ हो जाएगा। तो वीए की वैल्यू कितनी हो गई, वीए इज डिक्रीमेंट और इंक्रीमेंट कौन करा रहा है नाइन प्लस नाइन यानी एटीन मीटर पर सेकेंड। तो ये भी हो गया एटीन मीटर पर सेकेंड ऊपर की तरफ। तो दिख रहा है आपको ये मेथड अगर आप लगा रहे हो तो आसानी से आपसे सॉल्व हो रहा है। और मुझे पता है यहां पर आपका विजुअलाइजेशन एकदम क्लियर हो गया होगा, चैट में भी सभी लोगों ने सही आंसर कर रखा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, विजुअलाइजेशन और बढ़ाते हैं। अब देखिए यहां पे, यहां पे पूछा है वी ए की वैल्यू बताओ, और ये सब इस केस में भी T dot A T dot V fail हो जाएगा। आप टी डॉट वी लगा के देखो आपका आंसर मैच नहीं करेगा। तो यहां पे अगर आप देखो तो ये पांच से ऊपर जा रहा है, यानी ये वाला एंड पांच से ऊपर गया, ये वाला एंड भी पांच से ऊपर गया, राइट, ये वाला एंड टू से नीचे आ रहा है। अब अगर आप देखो ये वीए से अगर नीचे आ रहा है तो इस पुली का सेंटर भी वीए से नीचे आ रहा है, इसका मतलब ये पॉइंट भी वीए से नीचे आ रहा है और ये पॉइंट भी वीए से नीचे आ रहा है।
ठीक है, अब यहां ध्यान दीजिएगा, हमने वी ए नीचे माना, इस बार मैंने जान के उल्टा माना ताकि, ताकि आपको दिखे कि देखिए सर इंक्रीमेंट ही इंक्रीमेंट आपने ले लिया। आप देखो यहां पे हाथ रखो ये इंक्रीमेंट, यहां हाथ रखे ये इंक्रीमेंट, यहां हाथ रखे ये इंक्रीमेंट, यहां हाथ रखे ये दोनों इंक्रीमेंट, सब इंक्रीमेंट करा रहा है। ऐसा तो होगा नहीं सिर्फ इंक्रीमेंट होगा, तो डिक्रीमेंट होना पड़ेगा। इसका मतलब है कि जो वी ए है, जो वी ए है, जो हमने नीचे की तरफ माना वो वी ए किधर होगा, वो वी ए ऊपर की तरफ होगा। तो इस तरह से ये पॉइंट भी वी ए से ऊपर जा रहा होगा और ये पॉइंट भी वी ए से ऊपर जा रहा होगा। और ये पूरा रस्सी सेम रस्सी है, ये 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 तीनों रस्सी सेम है। इन तीनों में इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट हमें देखना होगा। पहले, पहले पेजेस पे जो पीछे की क्वेश्चन उसमें दो दो रस्सी ही था, यहां पर तीन रस्सी हमने कर दिया। अब देखो टोटल इंक्रीमेंट टोटल डिक्रीमेंट देखें तो this is increment, this is increment. कैसे देखोगे इंक्रीमेंट? यहां हाथ रख दिए दूर जा रहा है, यहां हाथ रख दिए दूर जा रहा है। आप क्या करो दूसरे एंड पे हाथ रख लो और उसको देखो, अदर एंड को तो खुद दिख जाएगा इंक्रीमेंट है decrement. This is increment and these two are decrement, these two are decrement. यानी अब आप क्या करोगे, पांच प्लस पांच प्लस दो is equal to two V A, तो यहां से हो गया बारह, तो V A equal to six metre per second, यानी इसका आंसर हो गया सिक्स मीटर पर सेकेंड ऊपर की तरफ। तो इस तरह से आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं। तो किसी को कोई डाउट है? प्रिया तुम्हारा गलत हो गया आंसर बेटा, वी ए यहां पर सिक्स मीटर पर सेकेंड आएगा ऊपर की तरफ, क्योंकि यहां पर टू वी ए ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया होगा कि कहां पे गलतियां होती है। चलिए फटाफट अब लास्ट एक एग्जाम्पल करते हैं और आज जो आप सीखे हैं उसको घर पे अप्लाई करके देखिएगा क्वेश्चंस पे। देखिए यहां पे हमने कई सारे पुल्ली लगा दिए, अब आपको कोई दिक्कत ही नहीं होगा, अब आप इतने कंफर्टेबल हो चुके हैं, आराम से कर सकते हैं। देखिए ये चार से ऊपर जा रहा है तो ये भी क्या हो जाएगा चार, ये वाला पॉइंट भी क्या हो जाएगा चार, ये वन से ऊपर जा रहा है ये भी वन, ये भी वन, राइट। अब देखिए रस्सी कौन सा सेम है, ये रस्सी, ये रस्सी, ये रस्सी, ये रस्सी, ये रस्सी, ये सेम है, राइट, ये सेम रस्सी ही गया हुआ है। तो इन सारे रस्सी का इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट देखना है। तो आप मान लो ये वाला पुल्ली, ये वाला पुल्ली जो है, ये वाला पुल्ली आप किधर भी मान लो ऊपर की तरफ जा रहा है वी वन से, इसको वी वन नाम दे दिए, ठीक है। तो यहां ध्यान दीजिएगा, इसको आपने वी वन नाम दिया, वीबी, वीबी ऊपर की तरफ ले लो ऐसे वीबी, और यहां पर वीसी दिया हुआ है वीसी वन, तो ये वन हो गया और ये वन हो गया। अब अगर हम देखें इस रस्सी, इस रस्सी, इस रस्सी, इस रस्सी और इस रस्सी में इसका velocity जीरो हो गया। तो दिस वन इज इंक्रीमेंट, यहां कलर चेंज कर देता हूं, this one is increment, this one is increment, this is decrement, decrement, ये डिक्रीमेंट है, डी डी लिख देते हैं डिक्रीमेंट पे, आई आई लिख देता हूं इंक्रीमेंट पे, ठीक है बेटा। अब यहां पर देखो ये वाला पॉइंट टू से नीचे आ रहा है, ये भी पॉइंट टू से नीचे आ रहा है, यानी ये दोनों इंक्रीमेंट है, ये दोनों इंक्रीमेंट हुआ। यहां पर वन वन, ये भी इंक्रीमेंट, ये भी इंक्रीमेंट, राइट। यहां पर भी वन वन, ये भी इंक्रीमेंट, ये भी इंक्रीमेंट।
तो देखो अगर हम इन पांचों रस्सी में देखें तो सारे इंक्रीमेंट को ऐड करो, फोर प्लस फोर ये इंक्रीमेंट हो गया। उसके बाद आई किस पे लगा रखा है, इन दोनों पे आई है, two plus two, two plus two. उसके बाद यहां पर आई आई है वन प्लस वन, उसके बाद यहां पर भी इंक्रीमेंट है वन प्लस वन, ये तो इंक्रीमेंट हो गया। अब ये वाला जो पार्ट है V one plus V one, ये डिक्रीमेंट है यानी टू वी वन, राइट। तो यहां से देखो आप चार चार आठ, चार बारह और ये कितने हो गए चार सोलह, तो यहां वी वन इक्वल टू आ गया एट मीटर पर सेकेंड। तो आई होप वी वन सबका आ गया होगा, इस पुल्ली का, इस पुल्ली का velocity आ गया एट मीटर पर सेकेंड। अब हमें किसका velocity निकालना है, ए का और पी का। तो पी, ये पी है, यहाँ पे पी दिखाना रह गया था, ये पुली पी है, तो वी पी, वी वन जो है एक्चुअली वी पी है, राइट। तो इसका आंसर आ गया एट मीटर पर सेकेंड। तो इस तरह से आप आसानी से एट मीटर पर सेकेंड ले आए। अब अगर हम देखें, अब अगर हम देखें यहां पर वीबी का निकालेंगे, ये वीबी का अननोन है, वीबी का निकालेंगे तो देखो ये इंक्रीमेंट, ये इंक्रीमेंट, ये इंक्रीमेंट, तो ये डिक्रीमेंट होगा, यानी VB equal to VB equal to V one plus V one plus one, तो ये कितना हो जाएगा आठ प्लस आठ प्लस एक, तो ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सोलह एक सत्रह मीटर पर सेकेंड। तो इस तरह से आप आसानी से वीबी निकाल सकते हैं। तो इस तरह से आप, सर टू एक्स्ट्रा वन कैसे आया, टू एक्स्ट्रा वन नहीं आया बेटा, यहाँ पर हमने देखो यहाँ पर ये टू है, ये टू मीटर पर सेकेंड है, तो ये पुली इसके साथ अटैच है, तो ये टू नीचे, ये टू नीचे आएगा। तो देखो टू टू दो बार आए, टू टू दो बार आए, ये वन है, ये वन है और ये वन है, ये वन है, वन जो है चार बार आया, वन चार बार आ गया, और ये फोर है, ये फोर है, फोर टू बार आ गया। तो आप ये चार चार आठ, आठ चार बारह, बारह चार सोलह हो गए, सोलह को टू से डिवाइड कर दिए, एट मीटर पर सेकेंड हो गया। तो इस तरह से आप आसानी से सॉल्व कर सकते हो। किसी को कोई डाउट है इसमें? किसी को कोई डाउट नहीं है, क्लियर हो गया। तो इस तरह से आप जब इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट लगाओगे तो कभी कोई गलतियां आपसे होंगी नहीं, क्योंकि आप यहां पर ये वाला रूल फेल है, T dot V equal to zero यहां फेल है, this you can not apply, क्योंकि यहां पर फोर्स लगा के ले जाया जा रहा है, एक्सटर्नल फोर्स लगा के जा रहा है, तो वो वर्क डन कर रहा है, तो वर्चुअल वर्क डन वाले से ये क्वेश्चन आप नहीं कर पाओगे। तो ये जो मेथड है ये यूनिवर्सल मेथड है, चाहे वर्चुअल वर्क डन हो रहा हो चाहे नहीं हो रहा हो, हर क्वेश्चन में आप इसको अप्लाई कर सकते हो। तो बच्चों आज घर पे आपका होमवर्क यही है कि ये जो आपने आज सीखा है इसको अप्लाई करके देखना, तो आपको खुद फील होगा कि हाँ बहुत ही आसानी से क्वेश्चन को हम बहुत अच्छे तरीके से सॉल्व कर रहे हैं। तो ऑल द बेस्ट, मिलते हैं अगले लेक्चर में।